तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि अभी हमें हमारे हिडन ऐप्स दिखाई दे रहे हैं। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आज के इस Video में, जहाँ हम बात कर रहे हैं कि आप कैसे किसी भी oppo के फ़ोन में ऐप को छुपा सकते हैं। तो अगर आपको भी जानना है कि आप कैसे आपके oppo के फ़ोन में app hide कर सकते हो, तो चलिए आज के इस कमाल के Video को स्टार्ट करते हैं। सो गाइस, तो यहाँ पर आपको app hide करने के लिए सबसे पहले तो आपके फ़ोन की जो सेटिंग्स का ऐप है ना, उसे ओपन कर देना है। जैसे आप आपके फ़ोन की सेटिंग्स के ऐप को ओपन करोगे तो अब आपको कुछ इस तरीके का इंटरफेस दिखाई देगा। तो अब आपको यहाँ पर स्क्रॉल करना है और एक सेटिंग को ढूंढ लेना है जिस सेटिंग का नेम होगा ये वाला। तो सबसे पहले तो आपको ऐसे स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करने के बाद ये जो ब्लू कलर में होगा ना प्राइवेसी का ऑप्शन, आपको ये प्राइवेसी वाला जो ऑप्शन है इसे ढूंढ लेना है और इसी वाले प्राइवेसी वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर हम फटाफट से क्लिक कर देते हैं प्राइवेसी वाले ऑप्शन पे। तो अब यहाँ पर हम जैसे क्लिक कर देंगे प्राइवेसी वाले ऑप्शन पे तो आपको कुछ इस तरीके का इंटरफेस यहाँ पर दिखाई देगा। तो अब दोस्तों यहाँ पर आपको क्या करना है, देखो नीचे की तरफ यहाँ पर आपको बहुत सारे ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं। यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है शो पासवर्ड, एडवांस, उसके ऊपर की तरफ यहाँ पर आपको क्या करना है, देखो तीन ऑप्शंस आपको मिल रहे होंगे, ऐप लॉक, apphide और ये जो भी है प्राइवेट वाला। तो आपको क्या करना है, यहाँ पर हमें app hide करना है तो हाइड ऐप्स पे क्लिक कर देना है। अब आप जैसे ही क्लिक कर देते हो हाइड ऐप्स पे तो यहाँ पर आपको कुछ इस तरीके का इंटरफेस दिखाई देगा कि आखिर जब आप app hide करोगे तो वो आपको कहाँ पर दिखाई देगा। तो वो हमें यहाँ पे dialer में दिखाई देगा। तो ऐप को हाइड करने के लिए हमें क्या करना है, सबसे पहले तो आप इंटरफेस देख लो कुछ इस तरीके का होगा। अब जिस भी ऐप को आपको हाइड करना है सिंपली उस ऐप को सिलेक्ट कर देना है। सपोज यहाँ पर अगर हमें जो गूगल क्रोम का ऐप है उसे हाइड करना है ना, तो हमें सिंपली जो गूगल क्रोम है उसे ऑन कर देना है। यहाँ पर जो साइड वे ऑप्शन आ रहा है वहाँ से हम ऑन कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं गूगल क्रोम को यहाँ पर ऑन कर देता हूँ, तो जो हमारा गूगल क्रोम है वो हाइड हो जाएगा। उसके लिए आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है सेट प्राइवेसी पासवर्ड फर्स्ट। तो आपको क्या करना है, यहाँ पर जो सेटिंग्स वाला ऑप्शन है ना, इस पर क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक कर दोगे सेटिंग्स वाला ऑप्शन पे तो यहाँ पर आप डायरेक्टली कुछ इस तरीके से रिडायरेक्ट हो जाओगे। और यहाँ पर आप देख सकते हो कि अभी हमें जो प्राइवेसी पासवर्ड है ना उसे सेट करना पड़ेगा। तो प्राइवेसी पासवर्ड को आप जो है यहाँ पर सेट कर देना, जो भी आपको लगाना होगा प्राइवेसी पासवर्ड उसे सेट कर देना, जिससे कि आप ऐप लॉक को या फिर apphide को यूज़ कर सकते हो। ओके, तो अब हम यहाँ पर जो है सिक्स डिजिट का प्राइवेसी पासवर्ड सेट कर देते हैं। चलो सिंपल सा रख देते हैं one two three four five six six five six. और हाँ, प्राइवेसी पासवर्ड जनरली सिक्स डिजिट का ही होगा। अब आपको जैसे ही प्राइवेसी पासवर्ड सेट हो जाएगा ना, यहाँ पर आपको दिखाई देगा this password is to okay, ये तो कॉमन है इसलिए तो आपको जो भी दिखाई दे आपको यूज़ वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है, जिससे कि वो पासवर्ड यूज़ हो जाए। अब आपको एक बार प्राइवेसी पासवर्ड को कंफर्म कर देना होगा, वेरीफाई करने देना होगा। तो उसके लिए आपको फिर एक बार वही वाले पासवर्ड को फिर एक बार लगा देना है, तो वेरीफाई भी हो जाएगा। अब आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा होगा रिकवरी इन्फॉर्मेशन, तो फॉर्मर टीचर्स नेम या फिर मदर नेम जो भी लिखना होगा आप लिख सकते हो।
और जैसे ही आप यहाँ पर इसे फिल कर दो तो आपको टिक कर देना है। अब जैसे आप यहाँ पर टिक कर देते हो तो अब आपको यहाँ पर एक और पासवर्ड यानी कि कोड को सेट करना होगा। तो देखो अब आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है set access code, enter your access code on the dial pad to access hidden apps. तो यहाँ पर आपको जो है एक एक्सेस कोड सेट कर देना है, जिससे कि आप जो हिडन ऐप्स होते हैं जब आप ऐप को हाइड करोगे उन्हें देख सकते हो। और एक्सेस कोड में आपको क्या करना है, एक्सेस कोड सेट करते वक्त सबसे पहले आपको यहाँ पर एक हैशटैग लगा देना है और फिर एक बार हैशटैग लगाने के बाद फिर आपको जो भी पासवर्ड लगाना है उसे लगाना है। सपोज़ यहाँ पर मैंने लगाया वन टू थ्री फोर और फिर एक बार आपको यहाँ पर हैशटैग लगा देना है। तो कुछ इस तरीके का कोड आपको यहाँ पर सेट करना है। जैसे आप देख सकते हो मेरा कोड सेट हो चुका है।
तो अभी आपको यहाँ पर टिक कर देना है तो हमारी जो सेटिंग्स है वो सेव हो जाएगी। तो यहाँ पर मैं टिक कर देता हूँ। अब जैसे आप यहाँ पर टिक कर देते हो तो अब आपको यहाँ पर क्या करना है, देखो यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है यू आर ऑल सेटअप, तो हो चुका है। अभी हमारा जो एक्सेस कोड है वो भी आपको दिखाई दे रहा है hashtag one two three four hashtag. तो अब आपको यहाँ पर डन वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। अब देखो यहाँ पर हमने जो हमारा क्रोम का ऐप है ना उसे तो हाइड कर दिया है, लेकिन अब बात आती है कि आप आखिर जो हिडन ऐप्स होते हैं उन्हें देखोगे कैसे, तो वो भी मैं आपको बताता हूँ। तो अगर आपको हिडन ऐप्स को देखना है तो इसके लिए आपको क्या करना होगा, यहाँ पर आपको हिडन ऐप्स को देखने के लिए सबसे पहले तो आपके फ़ोन का जो dialer होता है, जहाँ से आप फ़ोन करते हो किसी को भी, उसे ओपन कर देना है जहाँ से आप कॉल करते हो। तो यहाँ पर आप जैसे ही dialer ओपन करोगे ना तो अब आपको क्या करना है, जितनी भी आप बार आपको जो हिडन ऐप्स होते हैं ना उन्हें देखना होगा। तो यहाँ पर आपको डायरेक्टली dialer को ओपन करना है और उसके बाद में अभी हमने जो एक्सेस कोड को सेट किया था, यानी कि hashtag one two three four और फिर से हैशटैग, या फिर हैशटैग के बाद जो भी आपका पासवर्ड होगा वो और फिर से हैशटैग, आपको उसे एंटर कर देना है। तो यहाँ पर मैं हैशटैग एंटर कर देता हूँ। तो अब आप यहाँ पर देख सकते हो कि अभी हमें दिखाई दे रहा है हिडन ऐप्स। तो अभी हमारे जो हिडन ऐप्स है ना वो कुछ इस तरीके से आप एक्सेस कर सकते हो। और अब अगर मैं यहाँ पर क्रोम पे क्लिक करूँगा ना तो क्रोम बिल्कुल आसानी से ओपन हो जाएगा। तो अगर आपको Video इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो Video को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। Video देखने के लिए आपका धन्यवाद। Thank you so much.